ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है। हम बातचीत कर रहे थे समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता नरेश अग्रवाल जी से। चलिए, आप खुद ही केंद्र सरकार की बात कर रहे थे, जिस तरीके से आर्थिक जो भी कारण रहे हों देश के, लेकिन जिस तरीके से आर्थिक मोर्चे पर मनमोहन सिंह की सरकार फेल हुई है, जिस तरीके से डॉलर और रुपए का मुकाबला जो है आप देख रहे हैं कहाँ तक पहुँच गया है, ऐसी परिस्थिति में आपको क्या लगता है कहाँ पे चूक हो रही है सरकार से कि हम जो है हमारे देश की अर्थव्यवस्था इतनी बुरी स्थिति में पहुँच गई?
कल भी अप्रोप्रिएशन बिल पे, इसके पहले अर्थव्यवस्था पे चर्चा, महंगाई पे चर्चा के दौरान हम सब लोगों ने इस पे चिंता व्यक्त की है।
जी।
चिदम्बरम जी हर बार इधर उधर की बात कह के निकल जाते हैं। हमने कहा फिस्कल डेफिसिट आपको जो बढ़ता जा रहा है इसको आप पूरा कैसे करेंगे?
जी।
देश की जितनी कुल आय है उससे ज़्यादा देश को कर्ज में, किस्त और ब्याज में देना पड़ रहा है। बारह लाख करोड़ हमारी आमदनी, चौदह लाख करोड़ रुपए हमको किस्त और ब्याज में देना पड़ रहा है। इसके बाद तमाम वोट के लिए जो बिल लाए, फूड सिक्योरिटी बिल, हमने इस बारे में विरोध किया कि जनता को ये न लगे कि समाजवादी पार्टी रोड़ा बन रही, लेकिन इसको आशंकाएं जो थी मुझे नहीं लगता है बड़ा सफल होगा, क्योंकि इसके बाद किसानों के सामने प्रॉब्लम होगी कि उनके अनाज की कीमत नहीं मिलेगा, किसान कहीं आत्महत्या करने पर न मजबूर हो।
बिल्कुल।
लेकिन एक लाख पचास हज़ार करोड़ रुपये उस पर जा रहा है। करीब देश में पाँच लाख करोड़ रुपए अनुदान पर जा रहा है। और जब राजीव गांधी एज ए प्रधानमंत्री कह सकते हैं कि केंद्र से जो सहायता जाती है उसमें पचासी प्रतिशत बीच के दलालों में चला जाता है, पंद्रह प्रतिशत जनता को जाता है। एक प्रधानमंत्री ने खुद अपनी कुर्सी पर बैठ के बात को स्वीकार किया। और कांग्रेस आजकल अपने एक एडवर्टीजमेंट में दिखा भी रही राहुल जी के उस भाषण को, हम आप ही लोगों के टीवी पे देख लेते हैं।
जी। जी।
तो फिर ये अगर पाँच लाख करोड़ में पचासी परसेंट बीच में चला गया तो, तो ब्लैक मनी इतनी बढ़ती चली जाएगी, अर्थव्यवस्था अपने आप टूट जाएगी। रुपए का अवमूल्यन हो रहा है, उसको रोकने की कोई व्यवस्था नहीं हो रही, सोच नहीं हो रही कि रुपए का अवमूल्यन, ऐसा लग रहा जैसे सारे अर्थशास्त्री फेल हो गए। ये तो कहिए नए गवर्नर आगे कुछ रुका। मैंने तो कल बात कही चिदम्बरम जी से, चलिए अब बधाई, इनको पहले ले आते अगर पिछले रिजर्व बैंक के गवर्नर से नहीं अर्थव्यवस्था सुधर रही थी। लेकिन कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री जी गए, अभी जापान से उन्होंने समझौता किया कि हमारा रुपया मजबूत हो। प्रधानमंत्री जी क्यों नहीं ईरान से एक समझौता और करते हैं?
बिल्कुल।
ईरान अगर रुपए के बदले तेल दे रहा है तो ईरान से रुपए के बदले तेल लेना चाहिए, क्यों डॉलर के बदौलत तेल लें?
जी।
प्रधानमंत्री को इस पर जोर देना चाहिए। ईरान अमेरिका से बात करना चाहिए, अगर अमेरिका ने सैंक्शन लगा रखी तो उस सैंक्शन को अपने ऊपर से हटवाना चाहिए।
बिल्कुल, अमेरिका से बात करें, ईरान से बात करें, पार्लियामेंट में डिबेट करें या फिस्कल डेफिसिट की बात करें, नए अर्थशास्त्री इंट्रोड्यूस करें, इससे आम आदमी को नरेश जी कोई लेना देना नहीं है। आम आदमी इतना मजबूर है, वो महंगाई से इतना त्रस्त है कि वो एक रिवोल्यूशन की स्थिति में अपने आप को खड़ा देख रहा है और आपसे सपोर्ट चाहता है कि तमाम राजनीतिक दल उसके साथ खड़े हों और ऐसी सरकार को जो इतनी नाकाम रही हो उसको पछाड़ दें। आप क्या कहेंगे?
देखिए, हम आपकी बात से पूर्णतः सहमत हैं। समाजवादी पार्टी जनता को विश्वास दिलाती, उनके साथ खड़े हैं। पाँच छः महीने और रह गए हैं सरकार को, छः महीने बाद चुनाव हो जाएंगे, फरवरी से चुनाव प्रक्रिया शुरू हो जाएगी।
छः महीने तक अगर ये डॉलर जो है सौ रुपये तक पहुंच गया,
उसके लिए हम लोग कुछ नहीं कर सकते, हमारे हाथ में कुछ नहीं है। अभी तक तो आप लोग ये कहती हैं समाजवादी पार्टी की बदौलत सरकार रुकी हुई है। चलिए अगर हम आज वापस भी ले लेते हैं तो भी संख्या के बल पर उनकी सरकार नहीं गिरेगी। अब तो जनता दल यू भी उनके साथ आ गई। चलिए उस आरोप से हम बरी हुए, नहीं तो मीडिया ने तो जनता में एक आरोप लगा दिया था कि इस सरकार को समाजवादी पार्टी रोके हुए। अब मैं जनता से कहना चाहता हूँ, मैं बिल्कुल इस सरकार को नहीं रोके हुआ हूँ। सरकार की अर्थव्यवस्था जो गिरती व्यवस्था, उससे हम सब चिंतित। रोज पेट्रोल के दाम बढ़ रहे हैं, रोज डीजल के दाम बढ़ रहे हैं, आज सीएनजी के दाम बढ़ गए। ये जैसे इनके दाम बढ़ते तो हर चीज़ प्रभावित होता है। डीजल और पेट्रोल तो ऐसी चीज़ है जिससे समाज का हर वर्ग प्रभावित हो जाएगा। जहाँ इसके दाम बढ़ेंगे महंगाई बढ़ती चली जाएगी। कल वो महंगाई की चर्चा थी, हम ही ने शुरू करी थी। कल जवाब दे रहे।
देश के एक, आप भी देश के एक वरिष्ठ नेता हैं आप, अगर मैं पार्टी लाइन को छोड़ भी दूं तो आम आदमी जितना इस वक्त जो है परेशान है, उसके लिए आपको क्या लगता है क्या वो करे ऐसा जिससे कि उसका जो विश्वास है वो एक बार फिर सत्ता पर जो है वो एक बार विश्वास कर सके?
देखिए, इस देश की जनता के पास एक परिवर्तन की शक्ति है, वही एक सबसे बड़ी प्रजातंत्र शक्ति है।
जी।
हमें खुशी है कि विश्व में सबसे बड़ा प्रजातांत्रिक अगर देश कोई है तो हिंदुस्तान है, और यहाँ का प्रजातंत्र बहुत देशों में देखा जाता है। गांधी जी को इसके लिए लोगों को जीवन याद करना चाहिए। गांधी जी ने इतने बड़े प्रजातंत्र को जिंदा रखा। इतने जातियों धर्मों में बंटने के बाद भी हमारा देश एक है। इस प्रजातंत्र के हाथ में एक वोट की जो पावर है, इस पावर बड़ी बड़ी शक्तियों को अपने आगे झुका देती है। देश की बड़ी शक्तियाँ झुकी, जिस इंदिरा जी ने कभी सोचा नहीं होता कि हम चुनाव हार सकते हैं, इंदिरा जी को जनता ने चुनाव हराया और बाद में फिर जिता के उन्होंने ऊपर बैठा ला। चुनाव आने जा रहे हैं, फरवरी से चुनाव शुरू हो जाएंगे, पाँच छः महीने और दर्द सह लें। दवा तो फिर उन्हीं को है, दवा उन्हीं करनी, उनके हाथ में दवा है। जनता निर्णय ले ले। हम तो जनता से खुद कहते हैं कि कांग्रेस के शासन को हटाइए और तीसरे मोर्चे की सरकार लाइए जिसमें सब वरिष्ठ लोग आएंगे और मिल के एक ऐसी सरकार बनेगी जो देश की जनता को।
चलिए, राजनीति की बात हो ही रही है तो राजनीति की बात कर लें। ऐसा लगता है जैसे कि नरेंद्र मोदी एक तरफ और देश के सारे विपक्षी दल एक तरफ, ऐसा क्यों?
ये तो नरेंद्र मोदी जो हैं वो मीडिया के लीडर हैं, जनता के लीडर नहीं हैं।
जी।
मीडिया तो जैसे जैसे अन्ना हजारे को खड़ा कर दिया, जैसे गांधी जी छोटे हो गए, अन्ना हजारे बहुत बड़े हो गए। मैंने मीडिया को वो भी देखा करते हुए, देश का पूरे मीडिया ने एक दस दिन ऐसा लगा दिया जैसे देश में लगा कि कोई दूसरा गांधी आ गया है। जिस गांधी ने इतनी बड़ी सेक्रीफाइस की, उससे एक ऐसे व्यक्ति की तुलना कर दी जो गांधी के कहीं किसी अंग के बराबर भी नहीं था, और उसको आप लोगों ने इतना बड़ा बना दिया कि ऐसा लगा कि देश से भ्रष्टाचार मिट जाएगा, एकदम देश में जैसे विद्रोह हो गया, परिवर्तन उथल पुथल होने, नतीजा क्या निकला? उनके साथ जितने लोग जुड़े थे सब राजनीति करने लगे कि नहीं करने? अगर राजनीतिकों से इतना परहेज था, राजनीति इतने भ्रष्ट थे, सब लोग क्यों राजनीति में आ गए?
आपने अभी कुछ कांड हुए, आप लोगों ने उसको भी उठाया, नए कानून बने, लेकिन मैं मीडिया से कहता हूँ मीडिया बेसिक क्यों नहीं जाता? इस देश में बढ़ती जनसंख्या, एजुकेशन की कमी, गरीबी, इन सबको मीडिया क्यों नहीं उठाता? इनको मीडिया को उठाना चाहिए कि सरकार का ध्यान इस ओर आकर्षित करे कि अगर जब तक ये बेसिक प्रॉब्लम्स पे आप नहीं जाएंगे, जब आप जान रहे हैं
मीडिया को भी कहीं ना कहीं लगता है कि देश में परिवर्तन जो है सत्ताधारी लोग ही कर सकते हैं।
नहीं, जो परिवर्तन करना चाहते हैं उनको मीडिया क्यों नहीं जागरूक करता? जिनके हाथ में अगर वोट जाति आधार पर मिलेंगे, वोट धार्मिक आधार पर मिलेंगे, तो भी कहीं ना कहीं राजनीतिक व्यक्ति को झुक जाना पड़ता, क्योंकि हमको तो उस वोटर को देखना पड़ता है जो वोट।
जाति और धार्मिक आधार पर वोट लेने का तो सबसे बड़ा आरोप जो है समाजवादी पार्टी पर लगता है।
नहीं, देखिए, ये शुरुआत तो कांग्रेस ने करी थी। हम तो ज़िंदगी भर कांग्रेस में रहे और जात विशेष में पैदा होने के कारण कांग्रेस में मुझे कभी नेतृत्व नहीं दिया गया, आगे नहीं बढ़ाया गया। सारी योग्यताएं होते हुए, सब कुछ होते हुए मुझे इस मारे नहीं आगे बढ़ाया गया कि मैं एक जात विशेष में पैदा हुआ हूँ और कांग्रेस को उस जात की ज़रूरत नहीं है। ये मैं मैं खुद भुक्तभोगी हूँ और मुझे इसी मारे कांग्रेस छोड़नी पड़ी कि बत्तीस में बीस एम बाईस एम एल ए हमारे साथ, हम चिल्ला चिल्ला के कहते रहे कि हमको सी एल पी लीडर बनाया जाए, लेकिन नहीं बनाया गया। आखिर मुझे बाईस लोगों को तोड़ना पड़ा।
कटु लगेगा आपको, लेकिन आप तो बसपा में भी रह चुके हैं।
बहुत थोड़े दिन और दे वो मेरे जीवन का सबसे काला दिन थे। मैं जनता से उसके लिए क्षमा मांगता हूँ, बस मैं इतना ही कह सकता हूँ।
जी, चूँकि हम बात कर रहे थे कि नरेंद्र मोदी की कि किन राजनीतिक परिस्थितियों में देश की जो परिचर्चा है वो चल पड़ी है और तमाम विपक्षी दल उनका विरोध कर रहे हैं, ऐसे में आपको क्या लगता है जो लहर उनकी बन रही है, एक आम परसेप्शन है कि बड़ी लहर बन रही है, अगर आप सोशल नेटवर्किंग साइट्स पर देखें या आम जनता का मूड भांपें, उत्तर प्रदेश में आपको लगता है कि बीजेपी आपको चुनौती दे सकती है?
बीजेपी बात तो कैंडिडेट भी नहीं उत्तर प्रदेश में लड़ने के लिए चुनौती क्या देगी।
जी।
आज ये है कि अस्सी सीटों पे बीजेपी के पास प्रत्याशी नहीं है, गैर दलों से प्रत्याशी ढूंढने के तोड़ के ले आओ, हमारे पास तो है नहीं। जिस पार्टी के पास पाँच सौ बयालीस सीट पर लड़ाने के लिए प्रत्याशी ना, वो पार्टी सोच ले हम सत्ता में आ जाएंगे, कैसे सत्ता में आ जाएगी? जहां उत्तर प्रदेश में अस्सी कैंडिडेट ना, वो उत्तर प्रदेश में कैसे बीजेपी की लहर चल जाएगी? तमाम फिल्मी हीरो हीरोइन भी आते हैं, भीड़ आती है, नाच गाना देख के चली जाती है, लेकिन वोट नहीं दे देती है। तो ऐसे को सोच ले कि हमारे को भीड़ मिल गई और वोट में परिवर्तित हो गई, इसको तो
आपका राजनीतिक आकलन कई बार बड़ा सटीक देखा है मैंने। मैं जानना चाहती हूँ कि थर्ड फ्रंट का कोई फ्यूचर आपको नजर आ रहा है?
सिर्फ उसी का फ्यूचर है।
जी।
अब तो क्षेत्रीय दलों पर ही लोगों को विश्वास रह गया, क्योंकि क्षेत्रीय दल समस्या जानते हैं नीचे तक की क्या है।
वो एक्सेस में है लोगों।
हाँ, राजनीतिक दल जो बड़े हैं, जो जिनको रिकॉग्नाइज दल कहा जाता है, वो दल जो हैं वो बड़ी समस्याओं पर जूझने लगते हैं, उन्हें बेसिक समस्या नहीं दिखाई देती है, जबकि क्षेत्रीय दल उस क्षेत्र की परेशानियों के साथ जुड़े होते हैं। तो लोगों ने क्षेत्रीय दल को महत्व ज़्यादा देना शुरू किया है। और जो क्षेत्रीय दलों की आज परिस्थिति है, अब आप देख लीजिए आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, उड़ीसा, पंजाब, उत्तर प्रदेश, बिहार, बंगाल, सभी तो क्षेत्रीय दल के हाथ में चला गया और वहाँ से जीत के भी सब क्षेत्रीय दल आएँगे। नॉर्थ ईस्ट में भी तमाम राज्य क्षेत्रीय दलों के हाथ में चले गए। धीरे धीरे जो और क्षेत्रीय नेता निकल रहे हैं वो भी क्षेत्रीय दलों के हाथ में जाएँगे। तो जब क्षेत्रीय दल जीत के आएँगे तो बिल्कुल तीसरे मोर्चे की सरकार बनेगी। जो कांग्रेस की जो आज जनता में छवि है, मुझे नहीं लगता कांग्रेस सौ सीटों से भी ज़्यादा जीत पाए।
चलिए नरेश जी, आपने देश के तमाम मुद्दों पर हमसे बातचीत की, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता नरेश अग्रवाल जी, जिनका कहना था कि चूंकि देश भर में तमाम राज्यों में क्षेत्रीय दलों का उभार हो रहा है, इसलिए थर्ड फ्रंट की जो है संभावना, थर्ड फ्रंट की सरकार बने, इसकी संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता।